जय Maa Annpurna दोस्तों। तो आज की हमारी जो रेसिपी है वो है फालूदा कुल्फ़ी, और ये सभी को पसंद आती है और ये कई वेरिएशन इनके होते हैं, बहुत सारे फ्लेवर्स होते हैं कुल्फ़ी में, फालूदा में। तो आज जो है हम देखिए इस तरीके की ये फालूदा बनाना सीखेंगे। कुल्फ़ी की तो रेसिपी मैंने आपके साथ में पहले भी शेयर की है और इसको कई तरीके से सर्व किया जाता है। फालूदा को आप एज आ शेक में भी डालकर पीते हैं, कुल्फ़ी के साथ में भी खाते हैं। इसका पूरा एक मग तैयार किया जाता है ग्लास के रूप में, और सबसे बढ़िया जो सब जगह मिलती है वो होती है फालूदा कुल्फ़ी। तो देखिए कितनी प्यारे लग रहे हैं ये फालूदा और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने एक बाउल में ये आधा कप मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो, घर में अरारोट हो तो वो भी ले सकते हैं। इन दो चीज़ों से ये बनता है। तो आधा कप कॉर्नफ्लोर है तो आ, मतलब जिस भी बर्तन से आप लें, मैंने यहाँ कप यूज़ किया है, तो उस बर्तन से ही आप जो है इसमें तीन गुना से चार गुना तक पानी ऐड करें। तो यहाँ देखिए मैंने इसी कप से अपना आधा कप, मतलब एक कप आप मान लें, यहाँ पर लिया हुआ था, और इससे तीन से साढ़े तीन कप मैंने पानी ऐड किया है। इसमें पानी उसका तीन से चार गुना तक होना चाहिए, जिससे ये बहुत ही अच्छा बनता है। और इसी के साथ में थोड़ी सी मिठास लाने के लिए मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून, और या खाने वाला अगर आपके यहाँ चम्मच है उससे नाप रहे हैं तो चार चम्मच के करीब में मैंने चीनी ऐड किया है। आप मीठा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास में अगर केवड़ा वाटर या गुलाब जल कुछ भी हो वो भी कुछ बूंद डाल दीजिए, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसको करने के लिए देखिए फ्रेंड्स, ऐसी सेवई वाली मशीन आती है जिससे हम सेवई वगैरह सेवइयाँ निकालते हैं। तो इसमें मैंने सबसे पतले वाले जो होते हैं ना वो ब्लेड लगाया है। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए फ्रेंड्स आप कोई एक हार्ड पॉलीथीन ले सकते हैं, क्योंकि इसको आपको गरम-गरम ही बनाना होता है, या फिर कोई कोक की बॉटल में थोड़ा सा छेद कर लें छोटे वाले, उसमें भी भर के आप इसको बना सकते हैं, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा गर्म होगी, बस यही दिक्कत आती है इसमें। उसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब मैंने फ्लेम पर इसको पकने के लिए रखा है और फ्लेम को आपको मीडियम टू लो रखना है, बहुत हाई नहीं रखना है, क्योंकि अभी तो ये चलाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं करेगा। जैसे जैसे ये पकने लगते हैं ना, धीरे धीरे से स्टिकी से होने लगेंगे, थिक होने लगेंगे। अगर आप नॉन स्टिक का पैन यूज़ करेंगे तब तो उतनी दिक्कत नहीं होगी, कोई और पैन यूज़ करेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाला है। आप चाहें तो एकदम वाइट वाली भी बना सकते हैं, जो मार्केट में वो भी मिलती है, ये भी मिलती है। तो देखिए अब थोड़ा थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा ये थिक होने लगा है। इसको पकने में पाँच से सात मिनट लग जाएंगे, पाँच से सात मिनट अकॉर्डिंग टू फ्लेम कैसा आप रखते हैं। तो आप इसको लगातार चलाते हुए इस तरीके से चलाएं। देखिए इसमें अब आपको दिखने लगा है, ये लम्स बनने लगे हैं। तो इस अपनी कलछी से इनको दबाते हुए आप इनको लम्स को सही करें, तो कुछ ही देर में आप देखेंगे ये एकदम एक सार हो जाएंगे। तो देखिए किस तरीके से ये लगने लगे हैं अब।
बिल्कुल वैसलीन की जैसा, जैसे एक लेई जैसा होता है ना, या कराची हलवा हम बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से इनको भी आपको पकाना होता है। तो ये देखिए, अब इसके लिए मैंने फ्रेंड्स देखिए एक बाउल में पानी लिया हुआ है, वो भी ठंडा पानी लिया हुआ है और बर्फ़ डाला हुआ है। अब इसको भी देखिए बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कपड़ा एक फोल्ड करके मैं रख रही हूँ, क्योंकि ये गरम गरम ही बनता है। ये सारी तैयारी आप पहले से करके रखें। और ये देखिए अब हमारा तैयार हो गया है। देखिए काफ़ी थिक हो चुका है और ये अब पैन में चिपकने भी लगा है। तो it's mean ये प्रिपेयर हो चुका है। अब हम इसको गरम गरम ही अपने जो मोल्ड है सेवई वाला उसमें खाली कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने भर लिया है और ये गरम गरम में ही इसके अंदर जाने वाला है। और ये देखिए इस तरीके से आप देख रहे होंगे धुआं निकल रहा है। आप ठंडा होने के लिए मत रखें, नहीं तो ये अपना आकार ले लेगा। जिस भी बर्तन में आप रखेंगे उसी बर्तन का ये जो कॉर्नफ्लोर होता है थिक होने के बाद उसी में ले लेगा। इसलिए कि ये जो फालूदा बनाते हैं ना, इसको गरम गरम ही बनाते हैं। तो देखिए मैं गरम गरम डाल रही हूँ और ये बर्फ़ के साथ में तुरंत ठंडे हो जाएंगे और तुरंत ही ये हमारा फालूदा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा फालूदा हो गया है। तो अभी हम इसको नहीं टच करेंगे, करीबन पाँच से सात मिनट हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। तो पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारा कितना प्यारा फालूदा बन के निकला है। एक एक देखिए कितने प्यारे से निकले हुए हैं। और अभी ये कलर ऐसा है, कुछ देर आप इसमें रहने देंगे क्योंकि अभी सर्व नहीं करना है मुझे और मुझे इवनिंग में सर्व करना है। तो कुछ घंटे अगर आप इसमें रहने देंगे तो इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। पानी में इसका जो ये ऑरेंज कलर है थोड़ा सा डिज़ोल्व हो जाएगा और ये थोड़ा और लाइट कलर का हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बना के एक दो दिन फ्रिज में भी रख सकते हो और कुल्फ़ी तो आपके पास होगी ही। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये वही कुल्फ़ी की रेसिपी है जो मैंने आपके साथ में शेयर की है, वही कुल्फ़ी की रेसिपी है। इसको मैंने एक बॉक्स में जमाया हुआ था। तो चलिए अब हम इसको कर लेते हैं सर्व। सर्व करने के लिए मैंने ऐसा एक सर्विंग डिश ली हुई है और इसमें सबसे पहले मैं फालूदा को डाल रही हूँ। तो देखिए इसका कलर कितना चेंज हो गया है। चार से पाँच घंटे मैंने इसको पानी में ही रहने दिया था। पानी में करके मैंने इसको फ्रिज में रखा था क्योंकि इसको मुझे नाइट में सर्व करना था सबको, फैमिली मेम्बर्स को। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसके क्यूब्स काटे हुए हैं अपने कुल्फ़ी के। और इसको आप फ्रेंड्स, जैसे कि अभी मैं जो है स्ट्रॉबेरी क्रश से इसको सर्व कर रही हूँ, आप चाहें तो रूह अफ़ज़ा से या रोज़ वो जो सिरप आता है उससे, किसी भी जो भी आपको फ्लेवर पसंद हो उससे आप सर्व कर सकते हैं। तो देखिए इसके ऊपर मैं अभी स्ट्रॉबेरी क्रश डाल रही हूँ, थोड़ा सा मैश करके, क्योंकि क्रश जो होता है वो थोड़ा थिक होता है, सिरप जो होता है वो थोड़ा लिक्विड होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ लुक वाइज भी बहुत ही यम, यमी है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया फ्रेंड्स। तो इस बार आप भी अपने घर में कुल्फ़ी के साथ में ये फालूदा की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप ये ट्राई करते हैं तो आप अपनी रेसिपी की पिक मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पर या फिर मेरे एफबी पेज पे आप शेयर कर सकते हैं। उसको मैं अपने कम्युनिटी टैब पे ज़रूर लगाती हूँ। जो कुछ फ्रेंड्स शेयर करते हैं अपनी पिक। तो देखिए ये हमारी ईद कुल्फ़ी तैयार है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी रेसिपी के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट रेसिपी में फिर मिलूँगी।